So hello guys, welcome back to growing portfolios. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ ऐसे स्टॉक्स जो कि ग्रोइंग इंडिया के थीम से मैच करते हैं और मेरे फ्यूचर मल्टीबैगर की लिस्ट में टॉप नंबर पर आते हैं। ये सभी स्टॉक्स ऑलरेडी एक बहुत अच्छा मूव दे चुके हैं और अब भी इन सब में उतना ही पोटेंशियल है जितना पहले था, बिकॉज इन सभी कंपनीज का प्रॉफिट्स हर क्वार्टर बढ़कर आता है। सेम ऐसा ही इनके शेयर प्राइस में देखने को भी मिलता है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि सिर्फ शेयर का नाम जान लेने से आप उनमें इन्वेस्ट तो कर दोगे पर उनके इनडेप्थ एनालिसिस को आप नहीं जान पाओगे कि आखिर इन सब में कितना दम है अगर आप इनको Long term के लिए होल्ड करेंगे। शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स के लिए तो मैं आपको ट्रेडिंग पिक्स बता दूंगा, बट अगर आपको एक मैसिव वेल्थ क्रिएट करनी है तो Long term होराइजन आपको रखना ही होगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, जिससे आने वाले और भी वीडियोस में आप किसी भी मल्टीबैगर स्टॉक को मिस ना करें। हमारी लिस्ट का सबसे पहला स्टॉक है gravita india limited. कंपनी का बिजनेस है रिसाइकलिंग का। gravita India इंडिया का लार्जेस्ट लेड प्रोड्यूसर भी है। लेड के अलावा कंपनी एल्यूमिनियम और प्लास्टिक रिसाइकलिंग के बिजनेस में भी है। अगर हम कंपनी की वेबसाइट विजिट करें तो कंपनी का विजन है to be amongst the top five global companies in recycling by 2026। Company का main focus eco friendly environment create करना है। कंपनी के अगर फंडामेंटल्स को देखें तो कंपनी एक मिड कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 7,529 करोड़ है। इसका करंट शेयर प्राइस 1091 रुपीज़ है। स्टॉक का पी 32 है। फ्यूचर आउटलुक के हिसाब से कंपनी का वैल्यूएशन काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आता है। 2020 में कंपनी 50 रुपीज़ के आसपास ट्रेड किया करती थी और आज स्टॉक का प्राइस 1091 रुपीज़ का हो गया है, मतलब ऑलमोस्ट 20 टाइम्स से भी ज़्यादा। और अब भी ये स्टॉक काफ़ी सस्ता नज़र आता है। अगर इंडिया की ग्रीन फ्यूचर को देखें तो ये तो अभी पर शुरुआत है। ये स्टॉक हमारे मल्टीबैगर पोर्टफोलियो का हिस्सा है। कंपनी के अगर प्रॉफिट्स एंड लॉस को देखें तो company quarter on quarter and annual basis पर अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। 2018 में कंपनी ऑलमोस्ट 1000 करोड़ की सेल्स करती थी, जो कि आज 3000 करोड़ तक पहुंच गई है। प्रॉफिट्स की अगर बात करें तो 2018 में कंपनी ने 48 करोड़ के प्रॉफिट्स किए थे, जो कि आज की डेट में 237 करोड़ के प्रॉफिट्स पर है। जिस हिसाब से कंपनी के कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ 22% और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ 36% है, जो कि बहुत अमेजिंग है। एस इन्वेस्टर आशीष कचोलिया ने कंपनी में इन्वेस्ट किया था इन मार्च 2022, जिसके बाद उन्होंने अपना स्टेक इंक्रीज किया है। Now he has 2.15% stake in the company, जिससे पता चलता है उनको कंपनी के फ्यूचर आउटलुक्स पर कितना भरोसा है। और जितने भी बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो कंपनी में एक या दो या तीन साल के लिए इन्वेस्ट नहीं करते, बल्कि कम से कम 8 से 10 साल का होराइजन लेकर चलते हैं या शायद उससे भी कहीं ज़्यादा। तो चलते हैं अपनी लिस्ट के सेकंड स्टॉक की ओर।
सेकंड स्टॉक पर जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बिकॉज वीडियो को बनाने में बहुत सारी रिसर्च लगती है और अगर आप सिर्फ एक छोटा सा सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर देंगे तो इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लाते रहने का। तो गाइज़ हमारा सेकंड स्टॉक का नाम है Caplin Point Limited. Company is engaged in the manufacturing of APIs and formulations. API stands for active pharmaceutical ingredient. API is a key ingredient that makes the drug work. Easy language में समझे तो दवाई के अंदर जो मेन ड्रग होता है उसको हम एपीआई कहते हैं, जिसको कि कैपलिन पॉइंट मैन्युफैक्चर करता है। वहीं फॉर्मुलेशन होता है डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके एक पर्टिकुलर ड्रग बनाना। कंपनी के पास 4000 प्लस प्रोडक्ट लाइसेंस्ड हैं across the globe. Company markets में 1994 में लिस्ट हुई थी और इसके आईपीओ को बम्पर रिस्पॉन्स मिला था। कंपनी का आईपीओ 17 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब्ड था। कंपनी ने उस पैसे से पौंडीचेरी में एक फैक्ट्री सेटअप की थी, जिसके बाद कंपनी ने अपनी प्रोडक्ट रेंज और प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज किया था। कंपनी का मार्केट कैप है 9,815 करोड़ रुपीस, जो बनाता है इसको एक मिड कैप कंपनी। कंपनी का स्टॉक प्राइस है 1293 रुपीज़। स्टॉक का पी है 22.5 का। कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। 2020 में स्टॉक का प्राइस 300 के लेवल पर था, जो कि अब 1293 के आसपास है। कंपनी की सेल्स 2018 में 530 करोड़ की हुआ करती थी, जो कि अब बढ़कर 1630 करोड़ हो गई है। प्रॉफिट्स भी 2018 में 145 करोड़ हुआ करते थे, जो कि अब 441 करोड़ हो गए हैं, यानी ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स। कंपनी के five years compounded sales growth 22% और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ 21% है। कंपनी के प्रमोटर्स का भी कंपनी में 70.62% का अच्छा खासा स्टेक है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो या आपने आज कुछ भी नया सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना मत भूलना। So let's move on to our next stock pick, जो कि है एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, जिसका नाम है Bharat electronics limited. BEL manufactures and supplies electronic equipments to the defence sector. It is a Navratna PSU under the ministry of defence. BEL supply करता है products to the army, navy and the air force. Military में इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स की हाई डिमांड होती है, such as space electronics including satellite integration, energy storage products including e vehicle charging stations, solar, network and cyber security, railways and metro solutions, airport solutions, electronic voting machines, telecom products, passive night vision devices, medical electronics, composites and software solutions, जिसको कि बीईएल सप्लाई करता है। कंपनी के अगर हम फंडामेंटल्स को देखें तो ये एक लार्ज कैप कंपनी है, जिसका market cap one lakh sixty three thousand four hundred eighty three crore है। स्टॉक का करंट प्राइस चल रहा है टू ट्वेंटी फोर रुपीज़। स्टॉक का पीई है फोर्टी सिक्स का। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। 2020 से स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट 10 गुना हो गया है। कंपनी के एनुअल पीएनएल को देखें तो कंपनी की सेल्स 2018 में 10,400 करोड़ हुआ करती थी, जो कि अब बढ़कर 18,000 करोड़ हो गई है। प्रॉफिट्स 2018 में 1431 करोड़ के थे, जो कि अब हो गए हैं 3571 करोड़ के। कंपनी के प्रमोटर्स का स्टेक भी कंपनी में 51.14% पर बरकरार है। कंपनी का फ्यूचर बहुत ब्राइट है बिकॉज़ डिफेंस में इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की नीड भारत में ही नहीं बल्कि और भी कई सारे देशों में है। सो इस स्टॉक को भी आप अपनी लिस्ट में ज़रूर ऐड करें और Long term होराइजन जो कि एटलीस्ट 8 से 10 सालों के लिए होल्ड करें। हमारी लिस्ट का सेकंड लास्ट स्टॉक है indus towers limited. Indus towers India की one of the largest telecom tower company है with a total of two lakh eleven thousand seven hundred and seventy five towers. Company का मार्केट कैप है 88,000 करोड़ का। स्टॉक का प्राइस है थ्री ट्वेंटी एट रुपीज़। स्टॉक का करंट पी है मात्र 15.8 का। indus towers का स्टॉक प्राइस 2020 में 220 के लेवल्स पर था, जो कि अब 328 के लेवल्स पर है। इस स्टॉक में अभी तक उतनी बड़ी तेजी नहीं आई है, बट अब ये स्टॉक अपने ब्रेकआउट लेवल्स के बहुत करीब है और यहाँ से मल्टी बैगर रिटर्न्स देने के लिए तैयार हो रहा है। चलिए देखते हैं कंपनी के प्रॉफिट्स एंड लॉसेस को, जिससे हम स्टॉक की नेक्स्ट डायरेक्शन को हम पता लगा सकें। 2018 में कंपनी की सेल्स थी 6,600 करोड़, जो कि अब हो गई है 28,000 करोड़। प्रॉफिट्स 2018 में थे चौबीस सौ चौरानवे करोड़, जो कि अब हो गए हैं पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी करोड़। मतलब प्रॉफिट्स तो हो गए हैं 2018 से डबल, बट स्टॉक प्राइस है same. It means stock has now the potential to at least double from these levels. Promoters का भी कंपनी में अच्छा खासा स्टेक है 69% का, तो इस स्टॉक को भी आप जरूर कंसिडर करें फॉर मल्टी बैगर रिटर्न्स। हमारी लिस्ट का लास्ट स्टॉक है va tech wabag लिमिटेड, जो कि वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के बिजनेस में है। कंपनी के पास 3 डेडिकेटेड आर एन डी सेंटर्स हैं, 125 प्लस आईपी राइट्स हैं और 6000 plus municipal and industrial products हैं। कंपनी का ऑब्जेक्टिव है is to provide clean drinking water to the growing population and to recycle waste water from industries and other places. Va tech wabag एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 4,941 करोड़ है। स्टॉक का करंट प्राइस है सात सौ पचानवे रुपये। स्टॉक का पी 16 का है। कंपनी का स्टॉक प्राइस 2020 में 150 के आसपास हुआ करता था, जो कि आज की डेट में सेवन नाइन्टी फाइव रुपीज़ है। कंपनी की सेल्स 2018 से ऑलमोस्ट सेम है, बट प्रॉफिट्स में काफ़ी उतार चढ़ाव है। 2018 में कंपनी का नेट प्रॉफिट 147 करोड़ था, जो कि अभी 60 करोड़ है। प्रॉफिट्स में फिलहाल कंपनी धीमी गति से चल रही है, बट फ्यूचर आउटलुक को देखें तो कंपनी का बिजनेस बहुत स्केलिंग नजर आता है। इस कंपनी में लेट मिस्टर राकेश झुनझुनवाला ने भी 8% का स्टेक बाय किया था, जो कि उनकी वाइफ मिसेस रेखा झुनझुनवाला भी होल्ड कर रही हैं। इस स्टॉक को भी आप जरूर अपनी लिस्ट में रखें और इसको ट्रैक करें। कंपनी आने वाले टाइम में मैसिव प्रॉफिट जरूर पोस्ट करेगी, बिकॉज वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट एक बहुत बड़ा और सीरियस इशू है, जिसमें गवर्नमेंट भी कभी ना कभी बड़ा एक्शन ले सकती है। तो ये थे वो सभी स्टॉक्स जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता था, जिनको मैं खुद काफ़ी समय से अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा हूँ और मुझे लगता है ये सब आने वाले टाइम में आपको मल्टी बैगर रिटर्न देने का पोटेंशियल रखते हैं। सो गाइस, डिस्क्लेमर कि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, सो कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले अपना रिसर्च जरूर करें।
मैं बस आपसे मेरी मल्टी बैगर लिस्ट के स्टॉक शेयर करना चाहता था जिसमें मुझे भरोसा है और मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ। सो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे जल्दी फिर से एक और मल्टी बैगर लिस्ट के top stocks के साथ। टिल then take care. जय हिंद, जय भारत।